नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक चमत्कारी औषधि के बारे में जानकारी दूंगा जिसका नाम है सहदेवी। दोस्तों ये देखिए, यह सहदेवी मैं उखाड़ के लाया हूँ और बहुत ही चमत्कारी औषधि होती है मित्रों। और आयुर्वेद में इसके बारे में बहुत बड़ी व्याख्या की गई है और इसके बारे में बताया गया है कि यह हमारे लिए किस प्रकार से उपयोगी है। मित्रों, यदि किसी को कोई सी भी बीमारी हो, जैसे कि चर्म रोग हो, बुखार हो, खांसी हो या मूत्र रोग हो, तो ऐसी स्थिति में मित्रों यदि इस औषधि को लेकर जड़ समेत उखाड़ लें, ये आप देख रहे होंगे मित्रों, ये औषधि मैंने उखाड़ी है, इसको जड़ समेत उखाड़ करके इस सहदेवी के पौधे को अच्छे से धो लें। धोने के बाद सुखा करके इसका पाउडर बना लें और इसका एक चम्मच पाउडर दूध के साथ सुबह शाम लेना है मित्रों। और आप देखेंगे कि एक महीने में आपको सभी बीमारियों से छुटकारा मिल जाएगा, जिन बीमारियों ने आपको परेशान कर रखा होगा मित्रों। मित्रों, किसी को मूत्र रोग है या पेशाब जो है रुक रुक कर आता है, खुलकर नहीं होता, तो ऐसी स्थिति में मित्रों इस औषधि का पांचों भाग लेकर के आप देख रहे हैं मित्रों, इसके पत्ते, तने, फूल, जड़, इन सभी को लेकर के मित्रों आपको जो है 200 ग्राम पानी डालकर आवश्यकता अनुसार इस औषधि में 200 ग्राम पानी डाल करके और इसमें दोस्तों आपको 50 ग्राम यह सहदेवी मिलाना है 200 ग्राम पानी में। फिर मित्रों आपको काढ़ा बनाना है। काढ़ा बनाने के बाद उस काढ़े में जब 100 ग्राम पानी बचे तो उस 100 ग्राम बचे काढ़े के पानी को आपको मित्रों पीना है, सुबह शाम पीना है। आप देखेंगे मित्रों आपको जो पेशाब रोग होगा वो दूर हो जाएगा। मित्रों यह जो आप सहदेवी देख रहे हैं, जैसा इसका नाम है वैसा इसका काम है। मित्रों यह एक जो है बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी और तांत्रिक औषधि है मित्रों। मित्रों यदि तांत्रिकों को ये मिल जाती है यह औषधि, तो वह तांत्रिक लोग इस औषधि के द्वारा जो है तांत्रिक सिद्धियां करते हैं। यानी कि जैसे किसी प्रेत वगैरह की साधना है या किसी अन्य देवी देवता की साधना है, वो जो है मित्रों इस औषधि का प्रयोग कर कर करते हैं। मित्रों ये जो आप औषधि देख रहे हैं बहुत पावरफुल औषधि है और ये सहदेवी है दोस्तों। आप इसके फूल देखिए मित्रों, इसके फूल जो है गुलाबी रंग के हैं और जब इसके फूल पक जाते हैं, यानी कि जब अच्छी तरह से खिल जाते हैं तो सफ़ेद हो जाते हैं मित्रों, ऐसे सफ़ेद हो जाते हैं, ये आप देख रहे होंगे। और मित्रों ये देखिए इसके फूल जो है गुलाबी गुलाबी फूल होते हैं इस औषधि के। आप देखिए मित्रों बहुत ही सुंदर पौधा होता है मित्रों। यदि आप चाहें मित्रों तो आप घर में भी लगा सकते हैं और घर में लगाना इसे बहुत शुभ माना जाता है तंत्रसार में दोस्तों। और इस औषधि से सम्मोहन शक्ति भी प्राप्त की जा सकती है। मित्रों आप देख रहे होंगे इसकी जड़, ये इसकी जड़ है। जहाँ पर भी ये पौधा लगा हो सहदेवी, तो दोस्तों आपको क्या करना है कि अश्वनी नक्षत्र में जो है आपको मित्रों सूरज उगने से पहले पहले सुबह सुबह जा कर के हल्दी चावल लेकर के इसकी जड़ में जो है निमंत्रण दे करके आना, जहाँ पर ये पौधा लगा हुआ है वहाँ जाकर हल्दी चावल से निमंत्रण देकर आना है। कहना है कि आपका मेरे घर में निमंत्रण है सहदेवी पौधे, ठीक है, आपको बोलना है ऐसे। और फिर इसके बाद जो है बोल के आ जाना है। फिर अगले दिन आपको मित्रों जाना है, अगले बुधवार को, ठीक है। आप वैसे निमंत्रण तो किसी भी दिन दे करके आ सकते हैं सुबह सुबह, किंतु दोस्तों आपको इस औषधि को बुधवार के दिन लेने जाना है और वो भी सूरज उगने से पहले पहले, ठीक है। और जा कर के फिर इसको दोस्तों जा कर के इस औषधि को आप उखाड़ लें। उखाड़ने के बाद जो है मित्रों इसकी जड़ को जो है आप तोड़ के जेब में डाल लें और बाकी का जो हिस्सा है वो आप चाहे तो ला सकते हैं और आप चाहे तो वहीं फेंक भी सकते हैं। तो मैं आपसे यही सलाह दूंगा कि आप इसके जो बाकी का भाग है इसको ले आएँ। इसका प्रयोग जो है आप जो है दवाई के रूप में कर सकते हैं। जैसे जो रोग है आपको, जैसे मूत्र रोग है या आपको खांसी आती है या फिर आपको जो है मित्रों बुखार है, तो ऐसी स्थिति में आप इस इसके जो जड़ के ऊपर का भाग है उसको जो है प्रयोग में आप ला सकते हैं। और इसकी जो जड़ है इससे सम्मोहन शक्ति प्राप्त होती है। आप देख रहे हैं मित्रों, ये रहा। ये सहदेवी बहुत ही पावरफुल मानी जाती है मित्रों। इसके बारे में मैं बहुत जल्द एक बहुत बेहतरीन video और लेकर के आऊँगा। तो दोस्तों आप जो है मेरे साथ जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल मित्रों ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी video का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिले, ठीक है मित्रों। मित्रों ये जो आप औषधि देख रहे हैं बहुत पावरफुल औषधि है दोस्तों। इसको सहदेवी कहते हैं। आप देख लीजिए इसकी ये पहचान है। और इसके फूल दोस्तों जो है नीले गुलाबी रंग के हल्के होते हैं, ये आप देख लीजिए, ये देख लीजिए दोस्तों, ये देखिए गाढ़ा रंग है इनका, गुलाबी रंग है गाढ़ा। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी औषधि है और मुझे बड़े मुश्किल से मिली है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए video बनाई जाए। और दोस्तों मुझे इसकी आवश्यकता है क्योंकि मैं भी इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये देखिए मैं भी लेकर आया हूँ अपने लिए और इसका मैं प्रयोग करके जो है इसका प्रयोग करके अपने जो रोग हैं उन रोगों को दूर करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों आपसे भी मैं चाहूँगा कि आप इस औषधि का प्रयोग कर कर जो है लाभ लें, ठीक है। दोस्तों वैसे तो इस औषधि के बारे में जितनी जो है तारीफ़ करूँ उतनी ही कम है और बहुत ही चमत्कारी औषधि है मित्रों ये। और मैंने इसकी पहचान भी आपको बता दी, देख लीजिए। और मैं भी इसे उखाड़ के लेकर के आया हूँ, अपनी कुछ सिद्धियाँ हैं उनको हासिल करने के लिए। और मित्रों ये बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी पौधा होता है दोस्तों। आयुर्वेद में जहाँ यह बहुत सारे रोगों को दूर करता है, वहीं तंत्रसार में यह सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए उपयोग किया जाता है। तांत्रिक लोग जो है इस पौधे को निमंत्रण देकर सही विधि से जो है इसका प्रयोग करके सम्मोहन शक्तियाँ और बैताल सिद्धियाँ हासिल करते हैं।
इस औषधि के बारे में दोस्तों मैं जितना कहूँ उतना कम है। जैसा इसका नाम है मित्रों सहदेवी, देवी जैसा काम है इसका। दोस्तों मानने वाली बात है, मानो तो पत्थर, ना मानो तो ठीक है दोस्तों। मित्रों कहने का अर्थ ये है, सीधी सी बात है कि दोस्तों आप पत्थर तो देखते ही होंगे, ठीक है, आप उस पत्थर को मानो तो भगवान, नहीं तो वो पत्थर है ही, ठीक है। यानी कि दोस्तों सीधी सी बात है कि ये हमारे विश्वास पर निर्भर करता है, ठीक है। और मित्रों आप देख लीजिए इस औषधि को, देखिए इसके फूल देख लीजिए, पुष्प देख लीजिए आप कैसे हैं इसके पुष्प, ये देखिए इसके जो है गुलाबी रंग में और थोड़े गाढ़े नीले रंग में है। देखिए लालिमा टाइप आ रखी है इसमें, गुलाबी है इनका गाढ़ा रंग, देखिए आप, ठीक है। और आपको ऐसा लगेगा कि जैसे इसमें नीला रंग चढ़ा हो। बहुत ही ज़्यादा पावरफुल औषधि है मित्रों, जैसे इसका नाम है वैसा ही काम है। सहदेवी मित्रों आसानी से नहीं मिलती है, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ये आपको तालाब किनारे या फिर खेतों के किनारे या फिर जहाँ पर जंगली झाड़ियाँ ज़्यादा होंगी वहाँ पर ही मिलेगी, लेकिन फिर भी बड़े मुश्किल से दोस्तों ये मुझे मिली है। तो देखिए मैंने उखाड़ा है इस, इस औषधि को, इस औषधि को पूरा उखाड़ के लेकर के आया हूँ। देख लीजिए मित्रों, इस औषधि को मैंने उखाड़ी है और उखाड़ करके मैं इसका प्रयोग करूँगा। खास करके दोस्तों इसका प्रयोग जो है मित्रों एक और बता दूं आपको, यदि किसी को नींद ना आती हो, वो बेचारा नींद की गोली खा खा करके परेशान है, तो ऐसी स्थिति में मित्रों आपको क्या करना है, इस पौधे को लेना है दोस्तों, इतनी टहनी तोड़ लेनी है इस पौधे की, आप देख रहे हैं इतनी टहनी, इतनी टहनी आपको तोड़ लेनी है। तोड़ने के बाद अपने तकिए के नीचे रख लेना है और फिर आप सोने जाइए, आपको नींद फटाफट आ जाएगी दोस्तों। जो भी चिंता होगा, जितना भी आपके मस्तिष्क में दर्द होगा, वो सब चला जाएगा। इतनी कारगर औषधि है मित्रों। मित्रों इस औषधि के बारे में मैं जितनी प्रशंसा करूं उतनी ही कम है दोस्तों। आगे भी मैं इस औषधि के ऊपर वीडियो बनाऊंगा, तो आप दोस्तों मेरे साथ बने रहें और उस वीडियो को ज़रूर देखें, बहुत जल्द आएगी वह वीडियो। तो दोस्तों अभी तो मैं इसका प्रयोग कर रहा हूँ, अभी इसकी दवाई बनाने जा रहा हूँ मैं। और दोस्तों किसी को अगर कुछ जानना है तो वो कमेंट करे, मैं उसे पूरी जानकारी दूंगा। यदि मित्रों कोई मुझसे आपको समझाने में कोई गलती हो गई हो तो मुझे क्षमा करना, और जो भी कमी हो मुझे बताइएगा ज़रूर, और मैं अपनी कमी सुधारूंगा, ठीक है मित्रों। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको यह दिव्य औषधि सहदेवी की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आए मित्रों, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और घंटी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत आभार। जय हिंद मित्रों।